इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dezacor Oral Suspension कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के नाम से जानी जाने वाली दवाओं के समूह से संबंधित है। इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी और इम्यूनोसप्रेसिव गुण बच्चों में रोगों की एक बड़ी रेंज का इलाज करने की क्षमता प्रदान करते हैं। यह शिशुओं और बच्चों में ड्यूशीन मस्क्यूलर डिस्ट्रोफी के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्राथमिक दवाओं में से एक है। अपने बच्चे को Dezacor Oral Suspension मुंह के माध्यम से खाने से पहले या खाने के बाद में दें। इसे खाने के साथ देने से पेट खराब होने का जोखिम कम रहता है। हमेशा डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक दें क्योंकि यह गंभीरता, संक्रमण के प्रकार और आपके बच्चे के शरीर के वजन और उम्र पर निर्भर करता है। अगर इलाज के दौरान आपके बच्चे का वजन कम या ज़्यादा होता है तो यह बात डॉक्टर को ज़रूर बताएं। खुराक को कभी खुद से न बदलें क्योंकि इससे आपके बच्चे में गंभीर परेशानियों का जोखिम बढ़ सकता है। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो बच्चे को शांत कराएं और वही खुराक दोबारा दें, लेकिन अगली खुराक का समय होने पर यह खुराक छोड़ दें। इस दवा का पूरा कोर्स पूरा करना महत्वपूर्ण है क्योंकि इसे अचानक से बंद करने से गंभीर साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। इस दवा को बंद करने के लिए डॉक्टर विड्रॉल लक्षणों से बचने के लिए धीरे धीरे इस दवा की खुराक को कम कर देंगे। Dezacor Oral Suspension आपके बच्चे के इम्यून सिस्टम को दबा सकता है, जिससे आपके बच्चे में इन्फेक्शन होने की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। आपके बच्चे को अक्सर मेडिकल चेकअप और टेस्ट की आवश्यकता पड़ सकती है, इसलिए इलाज के दौरान आपके बच्चे के डॉक्टर के साथ अक्सर फॉलो अप करना महत्वपूर्ण है। डॉक्टर आपके बच्चे के लिए विजन और बोन मिनरल डेंसिटी की जांच करवाने की भी सलाह दे सकता है क्योंकि Dezacor Oral Suspension इन दोनों को प्रभावित कर सकता है। इस दवा के कारण वजन बढ़ना, भूख बढ़ना, श्वसन तंत्र के ऊपरी हिस्से में संक्रमण, खांसी, असामान्य तरीके से बालों का बढ़ना, सेंट्रल मोटापा, फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस और जुकाम लक्षण जैसे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट दिखाई देते हैं तो अपने बच्चे के डॉक्टर से संपर्क करें। अगर आपका बच्चा किसी भी प्रकार के संक्रमण के लिए पहले से ही दवा ले रहा है तो अपने बच्चे के डॉक्टर को बताएं। हृदय, रक्त, त्वचा, हड्डी और हार्मोनल डिसऑर्डर या पहले से मौजूद एलर्जी के एपिसोड, नेत्र रोग, जन्म दोष, फेफड़े में खराबी, लिवर कमजोर होना और किडनी की खराबी सहित अपने बच्चे के संपूर्ण चिकित्सा इतिहास को भी बताएं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने में महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।